नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे थाईलैंड में सरकार के खिलाफ नौजवानों के द्वारा चलाया जा रहे प्रोटेस्ट के बारे में। इन प्रोटेस्ट के पीछे रीजन क्या है, थाईलैंड का पिछले सात साल का क्या इतिहास रहा है और अभी एक चुनी हुई सरकार होने के बावजूद वहां पर मिलिट्री कैसे शासन कर रही है, ये बात भी मैं आपको समझाऊंगा। लेकिन अगर आपने अभी तक StudyIQ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूलें और बेल आइकन भी जरूर दबाएं। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मुझे ट्विटर, इंस्टाग्राम या फेसबुक पर इन आईडीज़ पे फॉलो कर सकते हैं। मेरे सभी लेक्चर्स की अपडेट्स और पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम चैनल पर भी प्राप्त हो जाएंगी। StudyIQ UPSC civil सेवा परीक्षा के लिए एक स्मार्ट कोर्स लेकर आया है और ये स्मार्ट कोर्स आपको मिलेगा हमारी ऐप पर। तो गूगल प्ले स्टोर से आप StudyIQ app डाउनलोड कीजिए। इस कोर्स पर ईएमआई ऑप्शन भी अवेलेबल है जिसका आप फायदा उठा सकते हैं इकतीस जुलाई दो हज़ार बीस तक। आइए सबसे पहले मैप में थाईलैंड की लोकेशन को देखते हैं। तो दक्षिण पूर्व एशिया का देश है थाईलैंड और इसके पड़ोसी हैं म्यांमार, लाओस, कंबोडिया और मलेशिया। तो ये इसके पड़ोसी देश हैं और राजधानी है बैंकॉक, जो कि इसका सबसे बड़ा शहर भी है और दुनिया में one of the most visited cities है। यहाँ पर बहुत सारे टूरिस्ट आते हैं और पूरे थाईलैंड की इकोनॉमी का लगभग बीस प्रतिशत, जीडीपी का लगभग बीस प्रतिशत टूरिज्म से आता है। तो यहाँ पर आप समझ ही सकते हैं कि कोविड नाइन्टीन के कारण काफ़ी इकोनॉमी अफेक्ट हुई होगी क्योंकि टूरिज्म ट्वेंटी परसेंट है जीडीपी का। पिछले कुछ दिनों से थाईलैंड के नौजवान सड़कों पर उतरे हुए हैं और इन्होंने अट्ठारह जुलाई को एक बहुत बड़ी रैली करी थी जिसमें तीन हज़ार छात्र शामिल हुए थे बैंकॉक शहर में, जो कैपिटल है, और इसके अलावा थाईलैंड के कई अन्य बड़े शहरों में भी प्रोटेस्ट हुए थे। ये प्रोटेस्ट छात्रों के द्वारा किए जा रहे हैं, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स हैं और थाईलैंड में स्टूडेंट्स के द्वारा प्रोटेस्ट किए जाने का एक लंबा इतिहास रहा है। तो अभी इनका जो प्रोटेस्ट है वो मेनली मिलिट्री बैक्ड गवर्नमेंट के अगेंस्ट है और अभी प्रधानमंत्री हैं थाईलैंड में प्रयुत चान ओचा, जो एक पूर्व मिलिट्री जनरल हैं। दो हज़ार चौदह से दो हज़ार उन्नीस तक ये थाईलैंड को रूल करते थे एज अ मिलिट्री जनरल, लेकिन उन्नीस में ये चुनाव जीतकर प्रधानमंत्री बने हैं। ये इस प्रोटेस्ट के कुछ फोटोग्राफ्स हैं। एक नाइट प्रोटेस्ट किया गया था स्टूडेंट्स के द्वारा। कई प्रोटेस्टर्स ये थ्री फिंगर सैल्यूट कर रहे हैं, जो कि एक हॉलीवुड मूवी आई थी हंगर गेम्स, वहां से लिया गया है। उस मूवी में भी इसी तरह से लोग प्रोटेस्ट करते हैं। अब इन प्रोटेस्टर्स की डिमांड क्या है? इनकी चार डिमांड है। सबसे पहला, प्रधानमंत्री प्रयुत चान ओचा इस्तीफा दें। दूसरा, पार्लियामेंट जो पिछले ही साल चुनी गई है, दो हज़ार उन्नीस में इलेक्शन हुए थे, उसको पूरी तरह से भंग किया जाए। दो हज़ार सत्रह में जो संविधान लिखा गया था उसे फिर से लिखा जाए, क्योंकि ये संविधान लिखा गया था मिलिट्री रूल के द्वारा, मिलिट्री रूलर्स थे 2014 से 2019 तक, तो उस मिलिट्री रूल के दौरान ये कॉन्स्टिट्यूशन लिखा गया है और ये फेल कर रहा है देश को, ऐसा प्रोटेस्टर्स का कहना है। चौथी डिमांड है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच दी जाए जो डेमोक्रेसी की बात करते हैं उनके लिए, और जो भी एक्टिविस्ट हैं जो डेमोक्रेसी के लिए लड़ रहे हैं उनके खिलाफ सरकार दमनकारी नीतियां ना अपनाए। कई एक्टिविस्ट को उनके घरों से उठा लिया गया है, उन्हें जेल में डाल दिया जाता है, कई गायब हो चुके हैं, उनका कोई अता पता नहीं है। तो इस तरह की गतिविधियां सरकार की तरफ से बंद करी जाएं। अब आते हैं हम थाईलैंड के इतिहास पर। तो 1932 तक थाईलैंड एक मोनार्की था, यानी कि यहाँ पर राजा का शासन चलता था पूरी तरह से। लेकिन उसके बाद डेमोक्रेसी ने यहाँ दस्तक दी। लेकिन 90 सालों में 12 बार ऐसा हुआ है कि आर्मी ने डेमोक्रेसी को टेक ओवर कर लिया है, यानी कि 12 बार तख्ता पलट किया गया है मिलिट्री के द्वारा, आर्मी के द्वारा, और थाईलैंड में ये काफ़ी कॉमन है। ऐसा आखिरी मिलिट्री तख्ता पलट किया गया था 2014 में। तो उस समय जो प्रधानमंत्री थी यिनलुक सिनावात्रा, उनको हटाकर आर्मी जनरल प्रयुत चान ओचा प्रधानमंत्री बन गए थे और उन्होंने मिलिट्री शासन लागू कर दिया था। तो ये मिलिट्री जनता जो है इसने देश से प्रॉमिस किया कि हम स्टेबिलिटी लाएंगे, डेमोक्रेसी लाएंगे, कुछ समय रुक जाओ। तो जनता रुकी रही, 2 साल, 3 साल, 5 साल हो गए। फाइनली 2019 में जाकर इन्होंने चुनाव करवाए 5 साल के बाद, और इस चुनाव में थाईलैंड के नौजवानों को ये लगा था कि हम एक नई तरह की पॉलिटिक्स का आगाज़ करेंगे, क्योंकि थाईलैंड में एलिटिज्म बहुत है, वही पुराने लोग जो बार बार चुनाव जीतते आए हैं वही पावर में रहते हैं during military rule, during democracy. तो अब यहाँ के नौजवानों को लगने लगा कि इस 2019 के चुनाव से वहाँ पर स्थिति पूरी तरह से बदल जाएगी। कई नई पार्टीज बनाई गई, एक बहुत पैसे वाला व्यक्ति है बिलियनियर, उसने एक नई पार्टी बनाई, ये वो व्यक्ति है, नाम मैं प्रोनाउंस नहीं कर सकता खुद, लेकिन फ्यूचर फॉरवर्ड पार्टी अचानक से छा गई और आप देखिए 81 सीट्स ये जीत कर लेकर आए। टोटल 500 सीट्स है वहाँ की पार्लियामेंट में, जो लोअर हाउस है, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, तो उसमें इस नई पार्टी को 81 सीट्स मिली। जो यिंगलुक सुनावात्रा की पुरानी पार्टी है उसे 136 सीटें मिली, और जो party military general Prayut Chan o cha को सपोर्ट कर रही थी उसे मिली 116 सीटें। अब आपको यहाँ पर रिजल्ट देखकर लग रहा होगा कि शायद इन्होंने सरकार बना ली होगी किसी के साथ गठबंधन करके, क्योंकि 500 सीट्स हैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। कारण क्या है कि थाईलैंड में बाई कैमरल लेजिस्लेचर है, तो जैसा भारत में होता है कि दो सदन है, वैसा ही वहां पर भी एक तो है सेनेट जो कि अपर हाउस है और इसमें 250 मेंबर्स हैं जो डायरेक्टली आर्मी के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं, इनका कोई चुनाव नहीं होता है, ये वहाँ की मिलिट्री इन्हें चुनकर अपॉइंट कर देती है, चुनती भी क्या है, डायरेक्ट नॉमिनेशन होता है। और दूसरा है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स जिसमें 500 मेंबर्स हैं, इसके लिए चुनाव होता है। तो चाहे इसमें आप चुनाव में कितनी भी सीटें ले आए, जब तक यहाँ सेनेट में सपोर्ट आपको नहीं मिलेगा तब तक सरकार नहीं बना सकते। तो प्रयुत चान ओचा को डायरेक्टली प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया, जबकि वो इस पार्टी से चुनाव लड़े भी नहीं थे, ये पार्टी बस उन्हें सपोर्ट कर रही थी बाहर बाहर से। लेकिन चुनाव जब 116 सीट जब ये जीते तो यहाँ सेनेट के सपोर्ट से, क्योंकि यहाँ पर मेंबर्स किसने अपॉइंट किए थे, इन्होंने ही किए थे, तो इनके सपोर्ट से प्रयुत चान ओचा फिर से प्रधानमंत्री बन गए। और इस बार तो कोई मिलिट्री जनता भी नहीं है, साफ तौर पर ये कह रहे हैं कि मैं चुनाव जीत कर आया हूं और मैं अब डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हूं। अब सरकार बनाने का तरीका भले ही बदल दिया हो, लेकिन जो कार्य प्रणाली है वो पहले की तरह चलती रही और ये एक मिलिट्री रूलर की तरह ही थाईलैंड को चला रहे हैं पिछले एक साल से। और ऑपोजिशन पार्टीज जो इन्हें चुनाव में हरा नहीं पाई, उनको डिसक्वालीफाई करने के लिए कोर्ट में केसेस किए गए। इनफैक्ट जो ये वाली पार्टी है इसे एक कोर्ट के ऑर्डर के द्वारा पूरी तरह से डिसबैंड कर दिया गया। इन पर यह आरोप लगाया कि इन्होंने चुनाव में धांधली करी थी, चुनाव में गलत तरीकों का उपयोग किया था। तो यानी कि जो एक नौजवानों की पार्टी थी जिससे लोगों को काफ़ी उम्मीद थी, उसे सरकार ने डिसबैंड करवा दिया। हालांकि वो जुडिशरी का कदम था, जुडिशरी का ऑर्डर था, लेकिन फिर भी उसको ऐसा देखा जा रहा था कि ये डायरेक्टली सरकार के द्वारा लिया गया कदम है। तो ये काम हुआ था फरवरी में, और उसके बाद भी यानी कि इस पार्टी के डिसोल्यूशन के बाद भी लोग सड़कों पर उतरे थे, प्रोटेस्ट होने शुरू हो चुके थे। लेकिन मार्च में जब कोरोना वायरस पेंडेमिक स्टार्ट हो जाती है तो उसके बाद प्रोटेस्ट एक बार थम गए, लॉकडाउन लगा दिया गया देश में, और अब जाकर ये प्रोटेस्ट फिर से शुरू हुए हैं। इन प्रोटेस्ट के पीछे एक और बहुत बड़ा कारण है इकोनॉमी। थाईलैंड की इकोनॉमी जहां पहले सात प्रतिशत के आसपास की वृद्धि दर रखती थी जीडीपी, वहां पर 2014 में मिलिट्री रूल आने के बाद से ये ग्रोथ रेट चार परसेंट को क्रॉस नहीं करी है। तो ये भी एक रीज़न है कि प्रोटेस्टर्स नाराज़ हैं कि नौजवानों के लिए सरकार कुछ नहीं कर रही है, नौकरियां नहीं है, इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट नहीं है, खास करके अब टूरिज्म बंद रहेगा आने वाले कुछ महीनों के लिए और शायद आने वाले दो तीन साल टूरिज्म कम रहे, तो डेफिनेटली थाईलैंड के नौजवानों के सामने रोजी रोटी का संकट आ सकता है। बैंक ऑफ थाईलैंड की खुद की रिपोर्ट ये कह रही है कि थाईलैंड की इकोनॉमी आठ परसेंट कॉन्ट्रैक्ट होगी, जो एशिया पैसिफिक के बड़े देशों में सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्शन है इकोनॉमी में। प्रोटेस्ट के पीछे अगला बड़ा कारण है सिविल राइट्स एक्टिविस्ट के ऊपर क्रैकडाउन। तो जब से प्रयुत चान ओचा पावर में आए हैं, यानी कि जब से मिलिट्री रूल आया है 2014 में, तभी से सरकार किसी ना किसी कानून का इस्तेमाल करते हुए डेमोक्रेसी की बात करने वाले लोगों को या तो अरेस्ट कर रही है या फिर उन्हें गायब करवा रही है। तो उनके खिलाफ बहुत ही सख्त कानूनों का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि सिडिशन यानी देशद्रोह का कानून लगा दिया जाता है, या फिर सबसे कॉमन है लेसी मैजेस्टे का कानून। लेसी मैजेस्टे का मतलब होता है कि राजा के खिलाफ आपने कोई गुनाह किया है, और थाईलैंड में जो राजा है वो अभी भी मौजूद हैं, मोनार्की अभी भी एग्जिस्ट करती है, हालांकि उसके पास ज़्यादा पावर नहीं है, बस वो नाम की मोनार्की रह गई है, लेकिन अभी भी ये लेसी मैजेस्टे कानून मौजूद है। यानी कि आप रॉयल फैमिली के किसी भी सदस्य, खास करके राजा के खिलाफ कोई भी बात ना तो कह सकते हैं ना लिख सकते हैं पब्लिकली। तो थाईलैंड में राजा का अपमान करना कानूनन जुर्म है। हाल ही में एक व्यक्ति को साइकेट्रिक हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया गया पुलिस के द्वारा, क्योंकि उसने एक टी शर्ट पहनी थी जिस पे बस इतना सा लिखा था कि I have lost all faith in monarchy, मेरा राजशाही से भरोसा उठ चुका है। लेकिन इसे लेसी मैजेस्टिक कानून के तहत माना गया कि ये राजा का अपमान है और उसे साइकेट्रिक हॉस्पिटल में भेजा गया है। मिलिट्री सरकार ने कंप्यूटर क्राइम्स एक्ट भी पास किया था, जिसके तहत ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर सरकार के खिलाफ या राजा के खिलाफ कोई भी बात लिखना फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के तहत नहीं आएगा। तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर भी सर्वेलेंस बढ़ा दी गई है, सेंसरशिप बढ़ा दी गई है और जो कुछ लिखता है कोई भी व्यक्ति तो उसको अरेस्ट किया जा सकता है अंडर दिस एक्ट। पिछले छः सालों में मिलिट्री रूल के खिलाफ जिसने भी आवाज़ उठाई उन सभी को या तो जेल में डाल दिया गया या फिर उन्हें देश छोड़ना पड़ा। ऐसे कई डेमोक्रेसी एक्टिविस्ट हैं जो पड़ोसी कंबोडिया और लाओस देशों में रह रहे थे और वहाँ पर भी उनको गायब करवा दिया गया। और अभी रिसेंटली जून 2020 में ये हुआ कि एक 37 ईयर ओल्ड डेमोक्रेसी एक्टिविस्ट को कंबोडिया में दिन दहाड़े उसके घर के सामने से किडनैप कर लिया गया और उसके बाद से उसका कोई अता पता नहीं है, दो महीने होने आए हैं। और ये एक बहुत रिसेंट रीज़न रहा है इन प्रोटेस्ट के पीछे। तो ये वाला जो अरेस्ट था ये काफ़ी फेमस व्यक्ति था वहाँ पर, he was a very famous activist. तो जब उसे किडनैप किया गया, किडनैप होते हुए भी लोगों ने देखा है, और ये किडनैपिंग कंबोडिया में करी गई थी, थाईलैंड में भी नहीं। अब बात करते हैं कोविड नाइन्टीन का इस पूरे प्रोटेस्ट में क्या रोल है। तो देखिए, कोविड नाइन्टीन क्राइसिस जब से आया है मार्च महीने से, तभी से दुनिया के लगभग सभी देशों में लॉकडाउन आ गया। कुछ स्पेशल एक्ट लागू लागू किए गए, जैसे हमारे देश में एपिडेमिक डिजीजेज एक्ट 1897 लागू है, उसके तहत सरकार के पास काफ़ी पावर्स हैं। वैसे ही थाईलैंड में इमरजेंसी लागू करी गई है सरकार के द्वारा मार्च महीने से और उसे हर महीने एक्सटेंड किया जा रहा है। जबकि थाईलैंड में केसेस कोई बहुत ज़्यादा नहीं है अभी तक। एज ऑफ 26 जुलाई थाईलैंड में तीन हज़ार दो सौ बयासी केस थे, जिनमें से लगभग सभी रिकवर कर चुके हैं। एक्टिव केसेस की संख्या 150 के आसपास है, 170 के आसपास है और नंबर ऑफ डेथ भी बहुत लो है। लेकिन फिर भी ये इमरजेंसी एक्सटेंड करके एक महीना और बढ़ा दी गई है। तो ये जो इमरजेंसी है इसमें सरकार को स्पेशल पावर मिल गया है कि सरकार ने असेंबली यानी कि लोगों के इकट्ठा होने पर बैन लगा दिया, लोगों को घर से बाहर निकलने पर रोक दिया गया और किसी भी प्रकार की जानकारी अगर वो फैलाते हैं तो उसमें उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करी जा सकती है, ये कहकर कि आप लोगों में डर फैलाना चाह रहे हो। तो अगर कोई सरकार के खिलाफ भी कोई बात कहता है तो उसको भी इस तरह से रोका जा सकता है। तो इस इमरजेंसी ने सरकार को न केवल कोविड नाइन्टीन बल्कि पॉलिटिकल विरोधियों को शांत करने में भी काफ़ी मदद प्रदान करी है। इस इमरजेंसी के बहाने, इस इमरजेंसी पावर के बहाने सरकार अपने विरोधियों को शांत करवा रही है, उन्हें कुछ भी लिखने से, बोलने से, पब्लिकली इकट्ठा होकर प्रोटेस्ट करने से रोक रही है। तो ये भी एक रीज़न रहा है यंग प्रोटेस्टर्स का कि इस तरह के इमरजेंसी पावर्स को आगे ना बढ़ाया जाए। आई होप आपको लेक्चर इंटरेस्टिंग लगा हो। Thank you very much for watching this. Have a great day.